मंजिलें मिल ही जाएंगी भटकते ही सही, मंजिलें मिल ही जाएंगी भटकते ही सही, चिंता वो करें जो घर से निकले ही नहीं। नमस्कार, आप देख रहे हैं anudeshaknews। साथियों, आज हम आपको एक ऐसी प्रेरणादायक स्टोरी, एक ऐसे अनुदेशक भाई की क्रांतिकारी स्टोरी, जिसे देखकर आप भी कहेंगे कि हाँ, हमें भी कुछ करना चाहिए। कब तक रोना रोएंगे हम अल्प मानदेय का, कब तक हम किस्मत को इस तरह से कोसते रहेंगे।
आत्मनिर्भर भारत की सच्ची तस्वीर। यूपी जूनियर स्कूल के अनुदेशकों ने माननीय प्रधानमंत्री जी के आत्मनिर्भर भारत का सपना साकार करने में क्रांतिकारी सहयोग दिया है। स्वदेशी तकनीक पर आधारित कृत्रिम तालाब, मत्स्य पालन, कृषि।
मान के साथ भाई
साइड से कर लो। जी।
संजय कनौजिया जी का, जो कि एक अनुदेशक हैं और कंप्यूटर के विषय से ये अनुदेशक हैं, बात करते हैं इन्होंने क्या कुछ ऐसा किया है जिसके बारे में आज मैं इनके पास चलकर आया हूँ। साथियों, संक्षेप में बताना चाहूँगा कि इस छोटी सी नौकरी में हम बहुत कुछ नहीं कर सकते हैं, लेकिन कुछ पार्ट टाइम करके हम अपने परिवार का भरण पोषण कर सकते हैं, जैसा कि आप सभी लोग कर भी रहे होंगे कुछ भाई बंधु। और अब तक आपने वीडियोस देखे होंगे लाचारी भरे, जिन्हें देखकर थोड़ी निगेटिविटी आती है, लेकिन अब हम आपको एक ऐसा ऊर्जा से भरा हुआ वीडियो दिखा रहे हैं, सच्ची घटना पर कहानी ये दिखा रहे हैं हम, और तारुफ कराएंगे हम जिन्होंने हज़ारों लोगों के लिए प्रेरणा दी। ऐसा प्रोजेक्ट लगाया है इन्होंने अपने फार्म हाउस में, जिसे देखकर आप भी चकित रह जाएंगे। एक छोटा सा प्रोजेक्ट लगाया है मछली पालन का, और स्कूल के बाद ये यहीं पर अपना पूरा समय देते हैं, खुद उसको संचालित करते हैं। चलिए बात करते हैं हम भाई संजय कनौजिया जी से।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। काफ़ी लंबे समय के बाद आपसे मुलाकात हुई है। <laughs> तो मैं यही कहना चाहूँगा अपने साथियों से, अपने अनुदेशक साथियों से कि करना चाहें तो बहुत कुछ कर सकते हैं जीवन में। सरकार का रोना ना रोएं, सरकार का काम है वो करती रहेगी, हमको अपना काम करते रहना चाहिए। हम रोज़ अगर एक कदम ही चलेंगे, निरंतर चलना चाहिए हमको, एक कदम ही चलेंगे तो भी हम मंजिल पा ही जाएंगे कहीं ना कहीं, ठीक है।
ऐसा नहीं है कि मेरे पास जगह है इसलिए मतलब हमने ये काम किया, हो सकता है आपके पास जगह ना हो, ज़रूरी नहीं है, ठीक है। ऐसे बहुत से वर्क हैं जो आप स्कूल के बाद भी कर सकते हैं, साइड बिजनेस अपना चला सकते हैं। सरकार हमको नहीं दे रही है उसकी अपेक्षा है, ठीक है, वो उसकी इच्छा की बात है, वो नहीं देना चाह रही ना दे, ठीक है। ये भी फ़िलहाल सरकार को ये चीज़ सोचनी चाहिए कि अनुदेशक संघ पूरा अपना समय स्कूल में व्यतीत करता है, उसके बाद भी अनुदेशक के हाथ क्या लगता है। यदि उसकी बीवी या बच्चा कोई भी बीमार पड़ जाता है किसी कारणवश, तो उसके पास इलाज नहीं करा सकता, वो अच्छे हॉस्पिटल में नहीं ले जा सकता। वो <clears throat> सरकारी में जाता तो है लेकिन वहाँ भी उसको अच्छा ट्रीटमेंट नहीं मिल पाता है। तो ये व्यवस्थाएँ नहीं हैं, ठीक है। फिर हर चीज़ सरकारी हॉस्पिटल में नहीं मिल सकती है। <clears throat> कुछ लोगों को मैंने अनुदेशक भाइयों को अपने देखा है कि वो बेचारे उनकी वाइफ के साथ कोई ऐसा अनहोनी हो जाती है, जैसे ऑपरेशन जैसी सर्जरी जैसा उनका सामना करना पड़ता है, तो उनको मैंने देखा है वो 5-5 2-2 हज़ार रुपये के लिए हमसे मोहताज हो जाते हैं। और तब मेरे मुंह से ऐसे शब्द निकलते हैं उस सरकार के लिए जो एक शिक्षक के लिए अशोभनीय है, ठीक है। लेकिन फिर भी धैर्य रखें और अपने जीवन के साथ संघर्ष करें। अब हम आते हैं अपने टॉपिक पे। मत्स्य पालन हमारा शुरू से ही ये थोड़ा इसमें रुचि थी। आप पहले अपने अंदर देखिए कि किस चीज़ में रुचि है। हमारे इसमें रुचि थी तो हम इस फील्ड में आए, हमने इसमें काफ़ी मेहनत की है। यहाँ पे हमने जीरो लेवल से स्टार्ट किया है। यहाँ पे कुछ भी नहीं था, ये एक जंगल था। यहाँ पे सिर्फ पेड़ ही पेड़ हुआ करते थे किसी टाइम पे। मैंने जब यहाँ से शुरुआत की तो मेरे घर वालों ने काफ़ी मना किया, मेरे साथियों ने भी काफ़ी मना किया कि अरे यार क्या करोगे, यहाँ कौन रहेगा, बिल्कुल जंगल है, कैसे रहोगे यहाँ पे। तो लेकिन हमें कुछ करना था तो हमने अपना जो हमने ठान लिया था वो हमने किया और हमने इसको शुरुआत की और इस शुरुआत को आज इस अंजाम में दिया जो आपको दिनेश नज़र की द्वारा दिखाया जाएगा वीडियो में।
शुद्ध शाकाहार ये चारा है मछली का, सबसे बेस्ट चारा माना जाता है ये ग्रोवल कंपनी। इसमें 40 kg है ना,
कहाँ से मंगाते हो, कहाँ से
लखनऊ से भी आता है। 40 kg है।
1800 रुपये का लगभग है।
यार मूंगफली है
इसमें 24% प्रोटीन है और 4% फैट है।
अच्छा, 24 14।
24-4 इसको बोलते हैं।
ओके,
डर नहीं ऐसे थे कहीं से
दूर
अरे बना बना बना।
अद्भुत।
कृषि क्षेत्र की अत्याधुनिक तकनीकी के द्वारा हम आज मछली पालन का इतने अच्छे ढंग से उत्पादन और उसका कार्य संपादित कर रहे हैं। आपने देखा इस जीती जाती तस्वीर में किस तरीके से हम आत्मनिर्भर भारत बना रहे हैं। आगे बात करते हैं।
कठिनाइयाँ बहुत आई इस काम में और उन कठिनाइयों से हार नहीं मानी। एक समय तो ऐसा आया था कि ऐसा लग रहा था अब मेरा ये प्रोजेक्ट चल ही नहीं पाएगा नज़र जी।
जी जी
तो ऐसा भी समय आया था और पैसों से भी परेशानी हुई, सबसे परेशानी हुई, लेकिन मेरे संगी साथी, दोस्त, मित्र, रिश्तेदार सब ने मेरा सहयोग किया और मैं उनका हृदय से बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने मेरा कठिनाइयों के समय मेरा साथ नहीं छोड़ा और कंधे से कंधा मिला के मेरा साथ दिया।
बिल्कुल।
और मेरे कुछ दोस्त भाई ऐसे भी हैं <laughs> जो बेचारे अपना काम छोड़ के <laughs> कह लें तो 300 रुपये मेरी लेबरी बचाने के लिए आ जाते थे। <laughs> कहते थे कि चलो संजय भाई का या राहुल भाई का काम कराते हैं, उसका काम देते हैं। संडे को सब लोग हम लोग यहाँ इकट्ठे होते थे, पूरी मंडली, और मिलकर सब लोग काम करते थे और सबने मेरा सहयोग किया। और मैं बहुत खुश किस्मत हूँ जो मुझे ऐसी फैमिली और ऐसे दोस्त, ऐसे यार और आप जैसे मित्र लोग मिले हैं। ठीक है, तो यही मैं कहना चाहूँगा कि यदि आप लोगों के मन में या कोई कुछ करने का साहस जाग रहा है तो उसको बैठा लें नहीं, उसको आगे बढ़ाएं, उसको ऊर्जा सहित आगे दें।
आज के दौर में अनुदेशक, मुझे लगता है 40% अनुदेशक अवसाद में जा चुका है। उसके लिए ये जो वीडियो है वो एक प्रेरणादायक साबित होगा, ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ। और अब मैं आपसे बात करना चाहूँगा कि वैसे तो सभी अनुदेशक भाई कोई ट्यूशन पढ़ा रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, पार्ट टाइम कुछ ना कुछ कर रहे हैं ताकि वो अपने परिवार का भरण पोषण कर सके, राष्ट्र निर्माता अनुदेशक। और हम बात करेंगे कि इस प्रोजेक्ट के बारे में थोड़ा सा संक्षेप में बताइए, कैसे शुरुआत का आर्थिक रूप से कैसे, कहाँ से आपने इसका सहयोग परिवार से, दोस्तों से कैसे क्या किया और कैसे ये प्रोजेक्ट, आप पहला प्रोजेक्ट है आपके ज़िले में ये, मुझे लगता है।
जी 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 जी, ये ज़िले में शाहजहाँपुर में पहला प्रोजेक्ट है।
और जी थोड़ा
हाँ, देखिए कहते हैं ना कि जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। आप ऐसा नहीं है कि आप शिक्षा विभाग में हैं तो शिक्षा विभाग के बारे में जानकारी रखें, आप अन्य विभागों के बारे में भी जानकारी रखें। जैसे कि ये जो मत्स्य पालन का है, ये विकास भवन से इसका संबंध है, ठीक है। तो विकास भवन में ऐसी बहुत सी योजनाएं आती हैं जिनका आप लाभ उठा सकते हैं और हर कोई उठाना चाहिए। मेरे ख्याल से मेरे जितने भी भाई बहन हैं उनको भी ये इस चीज़ का लाभ उठाना चाहिए। तो यदि आप इस कृषि में आना चाहते हैं तो विकास भवन में जाके योजनाओं का ज़रूर पता करें। जैसे कि मेरी ये योजना जो है ये भारत सरकार द्वारा मत्स्य पालन में आती है।
आइए साथियों, देखते हैं किस तरीके से इस तालाब के पानी को अनुकूल यानी कि मछलियों के अनुकूल रखा जाता है। इरेजर का प्रयोग तालाब के वातावरण को अनुकूल बनाए रखने के लिए किया जाता है। पानी में ऑक्सीजन उपलब्ध करवाना, पानी के अंदर हानिकारक गैस निकालने में इसका प्रयोग किया जाता है। ये मैनुअल होता है, इसको चला के इसका प्रयोग किया जाता है तालाब में।
प्रोजेक्ट की। तो इस प्रोजेक्ट में देखिए कठिनाइयाँ बहुत आएंगी, हारना नहीं। अगर आपको करना चाहते हैं तो दिल से लगिए, कामयाबी आपके कदम चूमेगी, निश्चिंत होके। उसके बाद मैंने ये छोटा सा आप देख रहे होंगे, ये मैंने शेड बनवाया है, ये भी मेरा <laughs> साइड से चलेगा, इसको पोल्ट्री फार्म के रूप हम देंगे।
जी जी जी। अच्छा अच्छा अच्छा, पोल्ट्री फार्म के रूप में आपने इसको तैयार किया है।
हाँ ये जी जी जी, इसको पोल्ट्री फार्म के रूप में तैयार करा है हमने, क्योंकि मत्स्य पालन में, मछली पालन में मेरे ख्याल से 6 मंथ का समय लगता है मछली तैयार होने में।
जी। अच्छा अच्छा,
हाँ, और जबकि हमारा ये पोल्ट्री फार्म में बच्चा जो है ये हमारा 1.5 से 2 महीने में तैयार हो जाता है।
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा।
हाँ, तो इससे हमारा जो भी और ख़र्चे जो है ना यहाँ के, जैसे लेबर का, हाँ वो निकलता रहेगा।
मतलब आपके बिजनेस में संतुलन बना रहेगा इन दोनों।
तालाब का पानी बदलने के लिए आधुनिक तकनीकी का प्रयोग किया जाता है। कैसे किया जाता है आपको बता रहे हैं संजय भाई। जैसा कि इसमें बताया गया है कि तालाब के पास में ही डेनिंग सिस्टम, यानी आप देख सकते हैं ये डेनिंग सिस्टम वाटर रिमूवर है, इसी के द्वारा किया जाता है।
सुबह मैं उठता हूँ सबसे पहले और सीधा मैं यहाँ आता हूँ। यहाँ आने के बाद अपनी मछलियों में दाना डालना, उन वाटर टेस्टिंग करना और भी छोटी मोटी सी चीज़ें हैं वो देखना, सब कुछ देखने के बाद।
ये वाटर टेस्टिंग आप कैसे किसी यंत्र के द्वारा करते हैं क्या, बताएं हमारे दर्शकों के लिए।
हाँ जी बिल्कुल, केमिकल्स आता है, किट आती है वाटर टेस्टिंग किट, उसमें अमोनिया, पीएच और हाई पीएच, ये सारे नॉर्मल टेस्ट होते रहते हैं, ठीक है। उसमें हमको ये पता चल जाता है कि हमारे पानी में क्या है, पानी में हो रहा है परिवर्तन क्या हो रहा है, ठीक है।
जी जी जी।
तो हमें जब समय से पहले ही पता चल जाता है हमारे पानी में ये प्रॉब्लम आ रही है, तो फिर हम उसको कंट्रोल कर लेते हैं।
ओके।
और दिनेश जी ने आप लोग को दिखाया होगा, नज़र जी ने, कि हमारा ड्रेनिंग सिस्टम जो बना है उससे हमें सबसे ज़्यादा फ़ायदा होता है इस पॉन्ड में, कि जब भी हमारी कोई परेशानी या समस्या आती है, हम ड्रेनिंग सिस्टम द्वारा 2 से 4-5 घंटे में सारे पानी को चेंज कर सकते हैं, ठीक है।
जी
तो यही मैं कहना चाहूँगा कि यदि आप लोग करना चाह रहे हैं तो बिल्कुल करिए, निराश नहीं होइए। और हाँ, सुबह की बात करें हम तो सुबह सबसे पहले उठते हैं, यहाँ पे आते हैं, उसके बाद फिर हम घर जाते हैं, घर जाने के बाद नहाते हैं, नहाने के बाद सीधे ऑफिस। अभी मेरा बीआरसी पे अटैच चल रहा है तो बीआरसी पे मैं वर्क कर रहा हूँ।
जी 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 जी
वैसे मैं स्कूल जाया करता था तो 7 बजे से पहले पहले मुझे ये सब निपटाना होता था, अभी मुझे 8 बजे तक निपटाना होता है। तो उसके बाद मैं बीआरसी जाता हूँ, बीआरसी जाने के बाद वहाँ से 5 बजे रिलीव होता हूँ, 5 बजे आने के बाद यहाँ 6 बज जाता है, यहाँ आते आते 6 बजे आने के बाद फिर सीधे मैं यहीं पे आता हूँ, फिर मैं मछलियों को फीडिंग कराता हूँ, फिर मैं वही पानी टेस्टिंग वगैरह सब कुछ देखता हूँ, एरिएशन चेक करता हूँ।
जी जी। मतलब आपको 5 बजे तक काम करना पड़ता है।
हाँ हाँ, उसके बाद
स्कूल में होते हैं तो थोड़ा ज़्यादा समय मिल जाता होगा, बीआरसी पे क्योंकि वहाँ आपका अटैच क्या ज़्यादा वर्क होता है कंप्यूटर का।
हाँ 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 हाँ, वर्क चलता रहता है क्योंकि कंप्यूटर लोड ज़्यादा है, प्रेरणा लक्ष्य को भी हासिल करना है। <clears throat> सरकार द्वारा चलाए जा रहे प्रेरणा लक्ष्य को हम लोग काफ़ी महत्व दे रहे हैं और ये देना भी चाहिए, इससे हमारी शिक्षा में कुछ हद तक सुधार होगा, ठीक है, मेरा वही मानना है ये।
जी जी
और ये यहाँ पे कंप्यूटर ऑपरेटर्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और मैं एक कंप्यूटर शिक्षक हूँ, कंप्यूटर टीचर हूँ, कंप्यूटर अनुदेशक हूँ।
जी
तो इसलिए मेरा अटैचमेंट ज़्यादातर मोस्टली BRC पे रहता है। हाँ,
तो क्या अब इस सरकार से क्या उम्मीद करते हैं और क्या आप रिक्वेस्ट या अपनी मांग करना चाहेंगे चैनल के माध्यम से?
इस सरकार के माध्यम से मैं यही अपील करना चाह रहा हूँ कि हमारे बहुत से भाई बहन ऐसे हैं जो समय ही नहीं दे पाते हैं अपनी निजी लाइफ में, उनके लेकिन खर्चे कम नहीं हो जाएंगे उससे। अगर वो स्कूल में पूरा अपना समय दे रहे हैं, उसके बाद कुछ नहीं कर पा रहे हैं, तो उससे उनका खर्चे पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। महंगाई आज हमारी चरम पे है, तेल हम लोग 100 रुपये में ले रहे हैं, और हमारे इस अनुदेशक भाई जितने भी भाई बहन हैं, वो मेरे ख्याल से ऐसा कोई नहीं होगा जो 25 से 30 किलोमीटर कम दूरी पे हो, यानी कि दोनों तरफ से मिला के 60 से अबव उसकी दूरी तय होती है, जो कि इतने कम मानदेय, अल्प मानदेय में उसका जीवन यापन बहुत ही मुश्किल है, ठीक है। और फिर अगर वो दो भी लोग हैं, दो कैंडिडेट हैं, मियाँ हस्बैंड और वाइफ दो ही लोग हैं, तो भी वो इतने कम मानदेय में सर्वाइव नहीं कर पाएंगे।
नहीं कर पाएंगे।
तो सरकार से हमारा अनुरोध है और विनती है उससे कि हम लोगों की मेहनत और लगन को देखते हुए और इस 10 साल की तपस्या को समझते हुए हमारे मानदेय को कम से कम 25,000 से 30,000 करें और हम लोगों को अनुदेशक के पद पे समायोजित कर दें, जिससे कि हम लोगों का भी भविष्य जो है वो सुरक्षित हो सके और हमारे साथ उन बच्चों का भी भविष्य सुरक्षित होगा जो आने वाली पीढ़ी को आगे ले जाएंगे। क्योंकि हमारे अनुदेशक भाई बहन के भी तो बच्चे हैं, जब हम लोगों का भविष्य नहीं बन पा रहा तो उनका भविष्य क्या बन पाएगा। भारत सरकार, राज्य सरकार, सबका यही उद्देश्य है कि जनता को खुशहाल करना। हम सब जनता हैं, आपके बंधु हैं, आप हमारे पिता तुल्य हैं। माननीय योगी जी, आपसे हमारा निवेदन है, अनुरोध है, हम लोगों की प्रताड़ना को अब बस इतना ही यहीं पे विराम दीजिए। जितना भी हुआ बहुत हुआ, अब हमारे मानदेय को या हमारी मंजिल तक पहुंचाइए।
तो साथियों, इस संदेश के साथ एक रिक्वेस्ट भी है, अपील है अनुदेशकों की तरफ से, और अपना पिता तुल्य बताया है माननीय योगी जी के लिए। मुझे लगता है कि अब वो दिन दूर नहीं है कि आपके भी दिन बहुरेंगे।